हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मैं हिमांशु स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल COMIC WORLD पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं fiction comics में amavas series की चौथी कॉमिक्स amavas possessed. पिछले अंक में आपने पढ़ा कि प्रोफेसर अमृतराज उर्फ द ब्रेन ने एक एलियन से प्राप्त होते ऊर्जा रीडिंग्स को चेक करने के लिए प्रोफेसर अमोल को भैरवगढ़ भेजा था। दिव्या, ब्लू आई, अंकुश, नेक्टर, समीर और अमृता भी इस मिशन का हिस्सा थे। भैरवगढ़ वही जगह थी जहां पर पिशाच अमावस रहा करता था और यहीं पर मौजूद थी वो भयानक गुफा जिसमें अमावस शैतान के लिए तंत्र साधना किया करता था। अमृता और समीर रात को इसी गुफा में मस्ती करने के उद्देश्य से पहुंचे थे कि अजीब अजीब घटनाएं होनी शुरू हो गई। गुफा के बाहर भयानक मुर्दों और कुत्तों का आक्रमण हो गया। दिव्या और अंकुश ने इनका मुकाबला करते हुए इन्हें समाप्त कर दिया। समीर बेहोश हो चुकी अमृता को साथ लेकर जब गुफा से बाहर निकला तो दिव्या, अंकुश और अमोल जी ने तुरंत उन्हें अस्पताल पहुंचाने का इंतजाम किया। डॉक्टर द्वारा अमृता को चेक करने के बाद मृत घोषित कर दिया गया। अमृता की मौत के सदमे से समीर बहुत ज्यादा अपसेट हो जाता है। दिव्या उसे सहारा देने जाती है, इस बात से अनजान कि समीर के अंदर अमावस का कब्जा था। अंकुश भैरवगढ़ में अपनी इंक्वायरी जारी रखता है, जबकि बाकी सब वापस लौट आए थे। बिलासा सिटी में अमावस ने लड़कियों औरतों के साथ अपना घिनौना खेल खेलकर उनकी आत्मा को शैतान उनकी आत्मा को शैतान को बलि देना आरंभ कर दिया था। इंस्पेक्टर शालिनी शेखावत इन मर्डर्स की जांच पड़ताल में लगी हुई थी। नरेंद्र यानी ब्लैक मास्क भी इस केस में इन्वॉल्व हो जाता है। इस दौरान सभी घटनाओं के आसपास एक रहस्यमयी हुडधारी भी नजर आ रहा था, जो जितनी रहस्यमय तरीके से नजर आता था उतनी ही रहस्यमय तरीके से नजरों से ओझल भी हो जाता था। इधर ब्लू आई जब रात को सिटी का रेगुलर गश्त करके लौटती है तो अपने निजी कक्ष में समीर को पाकर चौंक जाती है। समीर के शरीर पर कब्जा जमाए अमावस ने अपनी गंध से दिव्या को उत्तेजित करना शुरू कर दिया। उसके इरादे भांप कर दिव्या उस पर हमला करती है, पर अमावस की गंध उस पर हावी हो जाती है और उसका स्वयं की चेतना और आत्मा पर से नियंत्रण हट जाता है। उत्तेजित दिव्या पूरी तरह से अमावस के वश में थी और उसे पूर्णतः समर्पित हो गई थी। अब आगे की कहानी प्रस्तुत अंक में पढ़ें। आहा, कमाल का स्वाद है इस लड़की का। शुरू में तो लगा था कि काबू में नहीं आएगी, लेकिन अमावस का मेरा विरोध भला कौन कर पाया है। उफ, एक अजीब सा शारीरिक खिंचाव महसूस हो रहा है। मैं खुद को अंकुश। अचानक दिव्या की नजर उस फोटो फ्रेम पर पड़ी जिसमें वो और अंकुश साथ में थे। वो भावनाएं ही होती हैं जो इंसान को मजबूत बनाती हैं, मन को प्रबल करती हैं, और जब मन प्रबल होता है तो शरीर भी एक नए ऊर्जा भाव को महसूस करता है। कहाँ हो तुम अंकुश? मुझे तुम्हें देखना है। दिव्या और ब्लू आई ये बात जानती थी। अभी इसी वक्त दूर हट मुझसे शैतान की औलाद। लेकिन अमावस इस ज्ञान से आज दोबारा परिचित होने वाला था, कुछ ज्यादा ही दर्दनाक तरीके से। असंभव। आह!
अंकुश से मिलने की चाह ने दिव्या को उसके अस्तित्व को याद कर वापस आने में मदद की। ये ये असंभव है, ये नहीं हो सकता, ये लड़की तो पूरी तरह मेरे काबू में थी। फिर कैसे? कोई बात नहीं, शिकार जितना विरोध करता है उसका भोग लगाने में उतना ही मजा आता है। जितना ये हसीन है, आसानी से इसका शिकार करने में मजा आता भी नहीं। आज मैं अपनी शक्तियों के स्तर को बढ़ाऊंगा। तूने जो घिनौनी हरकत की है, तुझे अंदाजा नहीं है किसके साथ की है। इसका जवाब तुझे मेरी हड्डियां देंगी फड़फड़ाते हुए, फड़कड़ फड़फड़ाते हुए। आज न सिर्फ तेरे हलक से बल्कि तेरे जिस्म से भी मदद की गुहार सुनाई देगी। मुझे उकसा मत लड़की, वरना बहुत पछताएगी। तेरे मक्खन जैसे नर्म बदन पर जब मेरे गर्म खंजर जैसे नाखून चलेंगे, तब तुझे मेरी बेरहमी का पता चलेगा। बेरहमी का पाठ तो मैं तुझे पढ़ाऊंगी समीर। हा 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 हा, तू पढ़ाएगी मुझे बेरहमी का पाठ अमावस को, तो फिर देर किस बात की, आजा भिड़ जा मुझसे। मेरा दावा है कि तुझे आज तक किसी लड़ाई में ऐसा मजा नहीं आया होगा जैसा आज आने वाला है। या आखिर समीर को हुआ क्या है? अपने प्यार को मरने के कारण, अपने प्यार के मरने के कारण पागल सा हो गया है, या उस गुफा में किसी तरह का इन्फेक्शन हुआ था इसे? ये खुद को अमावस क्यों कह रहा है? शायद जयराम की कहानी का इस पर मनोवैज्ञानिक प्रभाव पड़ा है। आह, ये लड़की तो मेरे अंदाजे से कहीं ज्यादा तेज है। वाह, अब आएगा मजा। समीर के चेहरे और शरीर को देखकर साफ पता चल रहा है कि ये किसी इन्फेक्शन का ही शिकार है। नफरत तो मुझे खुद से हो रही है कि कैसे मैंने खुद पर से काबू खो दिया, कैसे समीर को हावी हो जाने दिया खुद पर। ब्लू आई जानती थी कि जिस पागलपन की स्थिति में समीर नजर आ रहा है उसे मौका देना सही नहीं होगा, इसलिए वो बेरहमी से उसे काबू में कर रही थी। इसी तरह ठुकाई करती रही तो ये शरीर रहने लायक नहीं रहेगा। इसे दोबारा अपने काबू में लाना पड़ेगा, अपनी दूसरी शक्तियों को बुलाना, बुलावा भेजना होगा। लेकिन एक बात तो पक्की है कि जिस शरीर को पाने के लिए इतनी मशक्कत करनी पड़ी है वो काम की भी बहुत होगी। ये सिर्फ भोग की नहीं बल्कि और भी कई कार्यों में उपयोगी, उपयोग के लायक है। मुझे ये शरीर चाहिए ही, किसी भी कीमत पर। तुम्हें कुछ हो गया है समीर, तुम्हारा इलाज करना होगा। अमावस के शब्दों में आग में घी का काम, सॉरी, मान गया तुझे ब्लू आई, या यूं कहूं दिव्या, वाकई में कमाल की है तू। अचानक से तेरी पिटाई ने कामुकता बढ़ा दी है मेरी। तेरा स्वाद बड़े आराम से लूंगा मैं, सुकून से। अमावस के शब्दों ने आग में घी का काम किया। गुस्से से पागल सी होने लगी थी वो। मुंह बंद कर सुअर की औलाद, यहीं मार डालूंगी तुझे। अरे ये धुआं बनकर कैसे गायब हो गया? मैं भूत हूं भूत, कोई पॉकेट मार नहीं जिसे तू धोई जा रही है। तुझे और छूट दे दी तो तू मुझे खुद को मुंह दिखाने लायक भी नहीं छोड़ेगी।
ये ये क्या हो रहा है? रूम सभी जगह से लॉक्ड है, फिर यहाँ तेज हवाओं का तूफ़ान आना कैसे संभव है? ये ज़मीन फाड़कर मुर्दे कैसे बाहर निकल रहे हैं? ब्लू आई को आने वाले तूफ़ान के संकेत दिखे। अमावस ने अपनी ताकत दिखानी शुरू कर दी थी। बंद कमरे में तेज हवाएँ चलने लगी थी। तेज तूफ़ान सा आने लगा था। ये ये कैसे कर रहे हो तुम समीर? ये शैतान तो बिल्कुल वैसे ही बाहर निकले हैं जैसे उस गाँव में निकले थे। क्या अमावस वाली थ्योरी में कोई सच्चाई है? उस तूफ़ान के संकेत जो बाहर ले जाने वाले थे, था उसके अस्तित्व को। बार बार मेरे अस्तित्व पर सवाल या निशान लगाकर मुझे निराश मत करो दिव्या। खुद के अस्तित्व को विलीन हो जाने दो मुझमें। बस दिव्या, बस। अपनी कसमसाहट बंद कर दो और अपना तन मन मेरे हवाले कर दो। मैं तुम्हें ऐसी दुनिया में ले जाऊँगा जहाँ तुम रानी की तरह राज करोगी। अमावस के हावी हो जाने के बाद हा, हावी हो जाने का मतलब जानती थी ब्लू आई। नहीं होने दूँगी मैं ऐसा। मेरे शरीर में उत्तेजना सी भर रही है। मेरा मन अनियंत्रित सा हो रहा है। ये फिर हावी हो रहा है मुझ पर। सब्र के इंतहा हो चुकी। अब मैं अपनी आखिरी शक्ति का प्रयोग करूँगा। नहीं बच सकता कोई भी इससे। अब मैं ही अब मैं ही तुम हो। मुझे अपनी आत्मा से अलग नहीं कर पाओगी तुम। लो चखो, स्वाद मेरे लहू का। अमावस की नई शक्तियों का आखिरी बार अपना असर कर रहा था। समीर का चेहरा बदल रहा था, सामान्य हो रहा था। अमावस उसके शरीर को छोड़ चुका था। ब्लू आई, नहीं, ये ये मैंने क्या किया? कोई शक्ति थी जो मुझे नियंत्रित कर रही थी। मैंने उससे लड़ने की बहुत कोशिश की, लेकिन असफल रहा। क्या हुआ है तुम्हें दिव्या? होश में आओ। बुरी तरह मचल रहा था ब्लू आई का शरीर। असामान्य कंपन था वो। इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है समीर। मुझे वैसे भी कोई नहीं रोक सकता। अब तो बिल्कुल भी नहीं। जब मुझे नई शक्तियाँ प्राप्त हुई हैं। ये क्या कह रही हो ब्लू आई? होश में आओ। अब देर हो चुकी है समीर। यहाँ कोई ब्लू आई नहीं है। उसकी आत्मा दबाई जा चुकी है। तूने ब्लू आई की खूबसूरती का स्वाद मेरे रूप में चखा है। क्यों ना मैं तुझे एक तोहफा दूँ? बड़े से बड़े ब्रह्मचारी की नीयत हिला देने वाले होठों का स्वाद। समीर जब तक कुछ समझता, वो इस दुनिया से ही कूच कर चुका था। उसकी प्राणवायु सोख ली थी अमावस ने। हा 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 हा। समीर, किस्मत अच्छी है तेरी कि जाते जाते स्वर्ग का हल्का सा एहसास करके गया। अब समय है तांडव मचाने का। तीसरी बार मरने से बचा हूँ मैं। इसका मतलब है कि शैतान खुद चाहता है कि मैं इस दुनिया पर राज करूँ। हा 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 हा। शालू शालू! गोली चलने की आवाज़? मम्मी, पापा, नहीं! शालू शालू! ओ my God, शालू, देखो, बाबा के हाथ में क्या है? तुम्हारा प्यारा खिलौना, तुम्हारा प्यारा भाई निशु।
लो, पकड़ो इसे। नहीं नहीं। मैडम, क्या हुआ? वो मुझे भी मार डालेगा। वो कहीं से भी निकल आता है। मुझे बचा लो नरेन, प्लीज़। होश में आइए मैडम। सॉरी नरेन, वो मैं सिन्हा मर्डर केस में उलझी हुई थी, थकान की वजह से आंख लग गई थी। एक बुरा सपना देख लिया बस इसी कारण। It's okay, आप काफ़ी दिनों से टेंशन में हैं, रेस्ट कीजिए। वैसे किसी से खतरा तो नहीं है आपको? पुलिस वालों की लाइफ बिना खतरे के होती कहाँ है? शालिनी, तुम कुछ छिपा रही हो। ये मैं, अगर तुम्हें पता होता कि मैं मैं ही अमीश हूँ तो शायद तुम अपना दर्द मुझसे शेयर करती। ये एक दरिंदा इंस्पेक्टर, मेरी आंखों के सामने इसने एक मासूम को रौंद डाला। मैं इसे नहीं छोड़ सकती। कानून हाथ में मत लो अमीश, वैसे भी तुम पर दर्जनों केस हैं, खुद को सरेंडर कर दो। अभी उसका वक्त नहीं आया इंस्पेक्टर। अमीश! अमीश और तुम्हारी वो आखिरी मुलाकात थी। प्लास्टिक सर्जरी के बाद मुझे एक नया चेहरा मिल गया और तुम्हारे आसपास रहने का मौका भी, अपने उस टैलेंट के बलबूते जिसकी सिर्फ मुझे ही जानकारी थी। मेरे पापा और मेरी छोटी बहन दिव्या को भी नहीं पता कि मैं बचपन से एक अच्छा आर्टिस्ट हूँ। शायद खुद की लाइफ में किसी को झांकने ही नहीं दिया। इस कारण मेरे बारे में मेरी फैमिली फैमिली भी कुछ ज़्यादा कुछ नहीं जानती। अब जब मैं तुम्हारे पास हूँ तो तुम्हारी परेशानी का कारण भी खोज निकालूंगा। इधर दिव्या की हालत से अनजान अंकुश उसकी अपने खोज में लगा था। वो पिछली दुर्घटना दुर्घटना के तह तक पहुंचने में व्यस्त था, दूसरों की भलाई के लिए। इतना मशगूल था कि अंकुश की अपनों की मुसीबत का ही अंदाजा नहीं था उसे। विश्वास की कोठी। जी कहिए, क्या मदद कर सकता हूँ मैं आपकी? मैं अमावस के बारे में कुछ जानकारी चाहता हूँ। अमावस? मुझे उस क्रिया को पूरा करना होगा जो पिछले दिनों सुमित और अघोरी की वजह से अधूरी रह गई थी। मुझे अपनी काली शक्तियां वापस चाहिए। क्या बात है इस गंध की। जब भी आता हूं झूम उठने का मन करता है। आज तो कुछ ज्यादा ही। सुमित से लड़ने से पहले मैंने यहाँ एक जवान लड़की की आहुति दी थी। एक मंत्र से उसे पहले लुभाया, लेकिन अगली आहुति देने के लिए जब अनुजा की आहुति देनी चाहिए तो सुमित और उस अघोरी ने पूरा काम बिगाड़ दिया। लेकिन यहाँ आए किसी शहरी ने वह मंत्र पढ़ लिया और वही हुआ जो हमेशा होता था। लड़की बहकी और खून की आहुति के साथ मेरी आत्मा को नई शक्ति मिली जो सुमित के शरीर से शरीर में लड़ रही थी। स्मिथ की आत्मा बहुत करीब है नीलिमा, रक्त चाहिए, क्या तुम तैयार हो? अघोरी और सबको लगा कि मुझे शक्ति मिल गई है, मुझे मुक्ति मिल गई है, लेकिन मुझे तो नई तृप्ति मिली। ओ साध्वी, मिली ही गई मुझे। स्मिथ की आत्मा को महसूस कर रही हूं मैं। लगता है किसी और क्रिया में व्यस्त है, मुझे शायद थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा। स्मिथ, स्मिथ आ गया। अमावस? नीलिमा, अब शक्ति चाहिए तो इंतजार ही सही। वैसे ये भी किसी अप्सरा से कम नहीं। काश हमारा मिलन हो सकता।
जिस सौरभ को तुम अपना हमदर्द समझती हो, उसी ने मारा है मुझे। आओ अमावस, शैतान की बड़ी कृपा है तुम पर। यह कामुकता की देवी कौन है साध्वी? हा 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 जो मेरी शिकार है अमावस, उस पर लार मत टपकाओ। इस लड़की की बलि से शैतान बहुत प्रसन्न होगा। अमावस, इसका भोग लगाने के लिए तो मैं भी उत्सुक हूँ। इसकी आत्मशक्ति गजब की है। इसके साथ क्रिया बहुत शक्तियां देने वाली हैं तुम्हें। जानता हूं साध्वी, जानता हूं, इसलिए तो सब्र नहीं हो रहा। मुझे पता है कि तुम यहाँ क्यों आए हो। इस लड़की के साथ अपनी तंत्र क्रिया पूरी करो। भोग लगाओ शैतान को इसको। कुंवारी कन्याओं का लहू इसके पेट पर डालकर मैंने क्रिया शुरू कर दी है। ओह काली शक्तियों के देवता, तेरे सबसे बड़े उपासक को तेरी आवश्यकता है। आ और शक्तियों से भर दे इनकी आत्मा को। मैं तेरे सामने इस युवा सुंदरी के शरीर को समर्पित करती हूँ। जो कुछ हो रहा था वो सब कुछ देख पा रही हूँ, सुन, सोच और समझ पा रही हूँ, पर विरोध क्यों नहीं कर पा रही हूँ? ये कैसा सम्मोहन है? मुझे इस सम्मोहन से मुक्त होना पड़ेगा। मैं इन्हें मनमानी नहीं करने दे सकती। अमावस की ये क्रिया मेरे रोम रोम को उत्तेजित कर रही है। ये मुझ पर पूरी तरह से हावी है, पर आत्मा के एक एक कण से मैं इनका विरोध करूंगी, हार नहीं मानूंगी। क्या बात है अमावस, खुश कर दिया तूने शैतान को। तू सच में शैतान की असली औलाद है और पिता कभी औलाद की बात अनसुना नहीं करता। ये शरीर शैतान ने तुझे दे दिया है। तूने जो मेहनत की है इस सुंदरी के लिए, उसका उपहार यही हो सकता है, सकती है। मिला दे अपने शरीर को इसके शरीर से। जितना तुम दोनों शारीरिक रूप से एक होते जाओगे, उतना ही बलवान होगा तू। पाप की प्रचंड ऊर्जा से पूरी गुफा भर गई है। हा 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 हा। आ, नरम नरम पेट पर बहता गरम गरम लहू, विश्वास नहीं होता। इसकी आत्मा का एक कोना अभी भी विरोध कर रहा है। मैं इसका पूर्ण रूप से संभोग नहीं कर पाऊंगा। दिव्या के अस्तित्व का हर जर्रा संघर्ष कर रहा था। प्रबल इच्छा शक्ति की हद क्या होती है, यह अमावस आज जान पाया था। उसकी संपूर्ण पैशाचिक शक्ति भी इस संघर्ष को भैरवगढ़ की गुफा में एक अनहोनी हो रही थी। उसकी लहर जल्दी शहर में भी देने वाली थी। कोई भी क्लू नहीं मिल रहा। अभी तक जहां थी वहीं हूं। दूसरी तरफ नेक्टर और ब्लू आई का भी पता नहीं चल पा रहा है। इंस्पेक्टर शालिनी अभी भी अपने केस में उलझी हुई थी। नॉर्मली इस समय तक वे कोई खबर देने या लेने पहुंच ही जाते थे, लेकिन इस बार तो सावन में एकदम सूखा पड़ा है। पूरा शरीर थककर चूर हो गया है। एक शावर मेरी थकावट दूर कर देगा। अब सबसे पहले यही करना है। ओवर टाइम ड्यूटी के कारण मैं निशु पर बिल्कुल ध्यान नहीं दे पा रही हूँ। निशु सो गया है। लड़कियों के सीरियल किलर को पकड़ने और सिन्हा मर्डर केस को सॉल्व करने के बाद ही मैं निशु के साथ कोई पिकनिक प्लान करने की सोच सकती हूँ। संभोग क्रिया पूर्ण रूप से नहीं हो सकी, लेकिन कोई बात नहीं, पर्याप्त से भी अधिक शक्तियां महसूस कर रहा हूं मैं। अब समय एक और बलशाली इच्छाधारी इच्छा शक्ति की धारक का शिकार किया जाए। शैतान ने दिव्या जैसी एक ही एक और आत्मा मांगी है। सुंदरता में सुंदरता में ही नहीं, शारीरिक काया में भी दिव्या को समान रूप से टक्कर देने वाली कुछ ताजगी आई। न केवल तेज तर्रार हो, उफ, दिन भर की थकावट एक शावर बात दूर कर देती है, बल्कि बहादुरी और हिम्मत में भी कंधे से कंधा मिलाती हो दिव्या से। अब जाकर कुछ चैन पड़ा, शरीर के साथ साथ दिमाग भी तरोताजा हो गया। अब इस केस के बारे में नए सिरे से सोचना शुरू कर सकती हूँ। दिव्या की स्मृतियां टटोल कर मुझे एक ऐसी आत्मा का पता चल भी चुका है, शालिनी। जिस केस की जड़ तक पहुंचना चाहती थी उसकी जड़ ने खुद ही शालिनी को अपनी शाखा बनाने का मन बना लिया था। अरे ब्लू आई, तुम इतनी खामोशी से अंदर आते कभी नहीं देखा मैंने तुम्हें। बैटमैन को फॉलो करने लगी हो क्या? ऐसा ही समझ लो। तो कौन से केस पर काम कर रही हो तुम अभी? ये रही बिल्कुल वैसी आकर्षक मोहक है जैसे दिव्या की स्मृति में पड़ी। मैंने हो ना हो ये मेरे ही कृत्यों का अध्ययन कर रही होगी। वही लड़कियों की मौत का केस जिसमें कोई सबूत ही हाथ नहीं लग रहा। मैंने मैंने भी कुछ सूचना इकट्ठी की है, लेकिन कुछ खास हाथ नहीं लगा अब तक। आओ साथ में केस सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। मुझमें अब और सब्र बाकी नहीं रहा, इसे तो मैं तुरंत मसलना शुरू कर दूंगा। भगवान ने इन जैसी अप्सराएं बनाई हैं तो शैतान ने मुझ जैसा दरिंदा भी बनाया। दोनों का मिलन होगा तभी तो खेल का मजा आएगा। सच कहूं तो मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत है ब्लू आई, इसे जल्दी से सॉल्व करने में। उफ, ये अजीब सी गंध। यही कामना मेरी है, इसलिए तो आई हूं यहाँ। आज इस केस से तुम्हें छुटकारा दिलाकर ही आखिर मिल ही गया तू मुझे शैतान। अब तेरे आजादी के दिन खत्म हुए। उफ, ये मुसीबत कहां से टपक पड़ी, इसकी उम्मीद नहीं थी मुझे। क्या हुआ ब्लू आई, कौन है ये? उफ, बाल बाल बचा। वैसे अच्छा ही हुआ, मैं बाहर इस शैतान से लड़ सकूंगा। कोई बदमाश चोर लगता है, मैं अभी इसे दुरुस्त करती हूँ। तुम वहीं रहो शालिनी, चल चला जा यहां से। सुमित, उस अघोरी के पिल्ले, वरना तू जानता है कि मैं क्या कर सकता हूँ। जानता हूँ शैतान, सारी जानकारी और तैयारी के साथ आया हूँ तुझसे निपटने। तेरी तैयारी धरी की धरी रह जाएगी मेरे सामने। मैं पहले से ज्यादा शक्तिशाली हूँ अब, जानता हूँ, इसलिए तो तैयारी के साथ आया हूँ। ये बदमाश मुझे चोर तो कहीं से नहीं लग रहा, इसलिए तुम्हारी मदद को आना पड़ा ब्लू आई। तुम जो कोई भी हो बंद करो ये सब और चुपचाप अपने आप को कानून के हवाले कर दो। कम से कम तुम्हें मार कम खानी पड़ेगी। आह, उफ, बड़ा ही तगड़ा वार था। अगला मुक्का पड़े और अमावस संभले उससे पहले ही उसका इंतजाम करना होगा। मैं Shalini Shekhawat, inspector of Bilasa city, तुम्हें गिरफ्तार करती हूँ। माफ कीजिएगा इंस्पेक्टर साहिबा, ऐसा करना तो नहीं चाहता, लेकिन आपकी सलामती के लिए ऐसा करना ही होगा। उफ, ये क्या? ये आपको थोड़ी देर बेहोश रखेगा जब तक मैं इस अमावस को ठिकाने लगा दूं। शुक्र है कि शैतान की हालात अभी तक कमजोर है। देखकर लग रहा है कि तुझे शालिनी का प्रस्ताव पसंद नहीं आया। अच्छा ही है, अब मैं तुझे मार सकता हूं।
ये तो और तगड़ा वार कर गया, मैं खड़ा नहीं हो पा रहा हूं। दिव्या की स्मृतियां बता रही हैं कि ये शख्स जो अभी आया है वो ब्लैक मास्क और इसका भाई है। इसे बरगलाने में मजा आएगा। अब ये सुमित को निपटाएगा और मैं इसे। आह, अब तुम कौन हो? मुझे जानने वाले मुझे ब्लैक मास्क ब्लैक मास्क कहकर बुलाते हैं। तुम मुझे प्यार से अपनी मौत भी बुला सकते हो, मुझे अच्छा लगेगा। ब्लैक मास्क के एक शक्तिशाली वार से खोपड़ी के टुकड़े टुकड़े हो गए थे। कथा जारी है आगामी अंक में, अमावस टर्मिनेशन में। तो तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं amavas series की अगली कॉमिक्स अमावस टर्मिनेशन में। तब तक के लिए धन्यवाद।